नमस्कार मित्रों, पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सकट चौथ व्रत किया जाता है। इसे संकष्टी चतुर्थी, लंबोदर संकट चतुर्थी, तिलकुटा चौथ, तिल चौथ, माघी चौथ आदि नामों से जाना जाता है। वैसे तो प्रत्येक माह में दो चतुर्थी आती हैं, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। लेकिन साल की इन सभी चौथ में माँ की चौथ का विशेष महत्व है। इस दिन भगवान गणेश जी के साथ साथ भगवान शिव, माता पार्वती, कार्तिकेय जी और चंद्रदेव की पूजा का विधान है। आइए जानते हैं साल 2024 में सकट चौथ, तिल चौथ का व्रत कब होगा, इस दिन हमें क्या बिल्कुल नहीं करना चाहिए और क्या अवश्य करना चाहिए, चंद्रोदय का समय क्या रहेगा, संपूर्ण जानकारी इस प्रकार है। साल 2024 में सकट चौथ या तिल चौथ का व्रत 29 जनवरी 2024 दिन सोमवार को रखा जाएगा। चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी को प्रातःकाल छह बजकर दस मिनट पर हो जाएगी। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 30 जनवरी प्रातःकाल आठ बजकर चौवन मिनट पर। इस दिन माताएं अपनी संतान के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। पूरा दिन निर्जला व्रत रखने के बाद रात्रि को चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाएगा। व्रत का पारण का समय और चंद्रमा उदय का समय रहेगा रात को नौ बजकर दस मिनट पर। उनतीस जनवरी को नौ बजकर दस मिनट पर चंद्रमा उदय होंगे। इस समय चंद्रमा को अर्घ देने के बाद माताएं अपने व्रत का पारण करेंगी। इस दिन सुबह सवेरे ही जल्दी उठें, नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र पहनें। इस दिन काले वस्त्र बिल्कुल भी ना पहने, ध्यान रखें। आप किसी भी रंग के वस्त्र पहन सकते हैं, लेकिन काले और सफ़ेद रंग के वस्त्र इस दिन बिल्कुल भी ना पहनें। इस दिन सुबह सवेरे उठकर गणेश जी के सामने व्रत का संकल्प लें और पूरा दिन निर्जला व्रत करें। रात्रि को चंद्रमा को अर्घ दें। अर्घ देते समय ध्यान रखें, जब आप चंद्रमा को अर्घ दें तो अर्घ वाले जल के छींटे आपके पैरों पर नहीं पड़ने चाहिए। पैरों पर जल ना गिरे, इसके लिए आप अर्घ देते समय नीचे एक पौधा रख लीजिए या गमले, गमला रख लीजिए हरे भरे पौधे का, और उसी के अंदर जल जाएगा, जिससे आपके पैरों के ऊपर बिल्कुल भी जल नहीं गिरेगा। इस दिन भगवान गणेश जी को तिल और गुड़ से बने मोदक या लड्डू का भोग अवश्य ही लगाना चाहिए या तिलकुट का भोग लगाना चाहिए। इस दिन आप व्रत खोलने ते समय सबसे पहले तिलकुट को ग्रहण करें, उसके बाद आप सात्विक भोजन खाकर अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। इस दिन व्रत कथा भी अवश्य सुने। व्रत कथा भी इस प्रकार है मित्रों।
एक बार देवताओं पर संकट आन पड़ा। वह भगवान शिव के पास गए और अपने संकट से निवारण का उपाय पूछा। तब भगवान शिव ने अपने दोनों पुत्रों गणेश जी और कार्तिकेय को देवताओं का सेनापति बनाने के लिए कहा और कहा, तुम किस प्रकार इन देवताओं के सभी कष्टों को हर सकते हो? तब कार्तिकेय जी सेनापति बनने के लिए राजी हो गए और उन्होंने कहा, मैं सेनापति बनकर देवताओं के सभी कष्टों को हर लूँगा। तब गणेश जी ने भगवान शिव से कहा, मैं देवताओं का सेनापति बने बिना ही इन सब के कष्टों को पल भर में ही दूर कर दूँगा। दोनों पुत्रों की परीक्षा लेनी चाहिए और कहा, जो भी सबसे पहले पृथ्वी की परिक्रमा लगाकर सबसे पहले पहुंचेगा, वही देवताओं के कष्टों को दूर करेगा और सर्वप्रथम उन्हीं की पूजा संसार में की जाएगी। तब कार्तिकेय जी अपने वाहन पर आरूढ़ होकर पृथ्वी की परिक्रमा के लिए निकल पड़े। परंतु गणेश जी महाराज सोच में पड़ गए और उन्होंने सोच में पड़ते ही साथ ही उनके दिमाग में एक युक्ति सूझी। उन्होंने वहीं पर खड़े होकर अपने माता पिता की तीन परिक्रमा हाथ जोड़कर कर ली और भगवान शिव के पास बैठ गए। तब भगवान शिव ने कहा, आपको पृथ्वी की परिक्रमा नहीं करनी। तब गणेश जी ने कहा माता पिता से बढ़कर इस संसार में कोई नहीं है। जहाँ पर माता पिता वास करते हैं, वही हमारा संसार है और वही हमारी पृथ्वी है। इस तरह से शिव भोले गणेश जी के इस उत्तर को सुनकर बहुत ही खुश हुए और उन्होंने गणेश जी को प्रथम पूज्य का आशीर्वाद दिया और देवताओं के संकट दूर करने के लिए कहा। तब गणेश जी ने पल भर में ही देवताओं के सभी संकट दूर हो गए और उन्हें प्रथम पूज्य का आशीर्वाद मिला। इस तरह से जो भी कोई काम पहले किया जाता है, सबसे पहले गणेश जी की पूजा करनी चाहिए। उसी के बाद किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है। तो बोलिए गणेश जी महाराज की जय। माँ की चतुर्थी को तिल चौथ या सकट चौथ कहा जाता है। इसी दिन गणेश जी की पूजा करने का विधान है। कहा जाता है ऐसा करने से गणेश जी महाराज जीवन में आ रही सभी कष्टों को पल भर में ही दूर कर लेते हैं और जीवन खुशियों से भर उठता है। तो मित्रों, इस वर्ष गणेश चतुर्थी का त्यौहार, माघ चतुर्थी या तिल चौथ का त्यौहार उनतीस जनवरी दिन सोमवार को मनाया जाएगा और चंद्रोदय का समय रहेगा रात को नौ बजकर दस मिनट पर। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही व्रत का पारण किया जाएगा। आपको यह सब जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय गणपति महाराज अवश्य।